हिमाचल में बढ़ा चुनावी पारा जमबा पहुँचे सीएम जैराम ठाकूर कॉंग्रिस पर बोला जम कर हमला हिमाचल परदेश में चुनावी सरगर्मियां तेज हो चुकी है चुनाव जैसे जैसे नजली का रहा है वैसे वैसे चुनावी पारा बढ़ता जा रहा है सभी पार्टियों ने प्रचार परसार तेज कर लिया है नेता लोगों के बीच पहुँच रहे हैं इसी कड़ी में हिमाचल परदेश के मुख्यमंतरी जैराम ठाकूर चमबा पहुँचे सीम जैराम ठाकूर ने कहा कि विधान सवा चुनाव के बाद परदेश में बीजेपी की ही सरकार बनेगी इसके अलावा मुख्यमंतरी ने दिल्ली में पियम मोदी से हुई बाद चुनाव का भी जिक्र किया क्या कुछ कहा सुनिए जानवर्ण za degrarem, लेकिन मुझे इस सवा की पूर्षी है कि पांच वर्षिक काऱका जियते हुई वाईंसराराज़ ने आपके इस दन्षभा खेत्र प्रतिन भी के ना ऐस है जहां सड़के पहुंचाने थी वहां सड़के पहुंचाई जहां पानी पहुंचाना थी जहां पानी पहुंचाना थी जहां स्कूल कोलना थी जहां कॉलना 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 थी जहां कॉल पांग बुले सियम जेराम ठाकुर चमबा के चुराह में बिजय संकल्प रैली को संबोधित करने पहुचे थे उन्होंने संबोधन में अपने दिल्ली दौरे का भी जिक्र किया उन्होंने कहा कि जब मैं दिल्ली गया था तो पीम मोधी ने आदे घंटे तक चमबा पर बात क उन्हें चमबा के लोगों की फिक्र है शनिवार को नामांकन बापस लेने की अंतिंक्ति थी है आज चुनाप परचार विदिवत रूप से शुरू कर दिया गया है वहीं सियम जेराम ठाकुर ने कॉंग्रेस पर भी नुशाना साधा उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस भारत जो कोड़ो यात्रा पर इस खबर में फिलाल इतना ही ताज आपडेट के लिए आप बने रहें वान इंडिया हिंदी के साथ